आओ center of mass की पोजीशन को मैथमेटिकली निकालना सीखते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक रेड कलर की बॉल है और इसका मास दिया हुआ है कुछ दो किलो, और यहाँ पे मेरे पास एक ब्लू कलर की बॉल है, इसका मास दिया हुआ है कुछ छह किलो, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है कुछ दस सेंटीमीटर का। और मुझे पता लगाना है कि इन दोनों की center of mass ये कहाँ पे लाई करने वाली है। तो तुम्हें अंदाजा हो गया होगा कि इन दोनों की center of mass ये तो इन दोनों के बीच में ही कहीं लाई करने वाली है। और क्योंकि ये वाली मास थोड़ी ज्यादा भारी है ना, इसलिए center of mass इसके तरफ थोड़ी सी क्लोज होगी, कहीं यहाँ पे होने वाली है center of mass. लेकिन एग्जैक्ट पोजीशन क्या होगा center of mass का, तो इसके लिए हम एक फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं। एक्स सी एम ये हो गई center of mass की पोजीशन, ये बराबर होने वाली है पहली ऑब्जेक्ट की मास इंटू उसके पोजीशन प्लस दूसरे ऑब्जेक्ट की मास इंटू उसकी पोजीशन प्लस तीसरे ऑब्जेक्ट की मास इंटू उसकी पोजीशन। ऐसे करते करते तुम सारे ऑब्जेक्ट्स और उसकी मास और उसके पोजीशन का प्रोडक्ट यहाँ पे लिख देना, डिवाइडेड बाय सारे ऑब्जेक्ट्स की मासेस। अब ये रेशियो तुम्हें दे देगा center of mass, इन सारे मासेस की center of mass की पोजीशन। तो अब इसे कैलकुलेट करते हैं हमारे इस एग्जाम्पल के लिए। तो मैं लिखूंगा center of mass की पोजीशन एक्स सी एम ये बराबर हो जाने वाली है पहला ऑब्जेक्ट का मास। अब पहला ऑब्जेक्ट मान लेते हैं कि ये वाला ऑब्जेक्ट है, किसी भी ऑब्जेक्ट को तुम फर्स्ट ऑब्जेक्ट मान सकते हो। मैं मान रहा हूं कि ये रेड वाली ऑब्जेक्ट पहली है, तो इसकी मास हो गई टू केजीज, टू केजीज इंटू इसकी पोजीशन एक्स वन। अब यहाँ पे मैं पोजीशन कैसे बताऊं यार, यहाँ पे तो मुझे मेरे पास कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है ही नहीं और यहाँ पे कोई ओरिजिन भी नहीं दिख रहा है। तो तुम देखो ओरिजिन तुम मान सकते हो कहीं पे भी, बस इस बात का ध्यान रखना कि जहाँ पे ओरिजिन मान रहे हो ना उसे तुम अंत तक फॉलो करना। तो यहाँ पे मैं मान रहा हूँ कि हमारी ये जो बॉल है ना ये ओरिजिन पे रखी हुई है, यही पोजीशन है x is equal to zero. इसका मतलब कि यहाँ पे कोई पोजीशन होगी तो वो हो जाएगी x is equal to five, ये बीच वाली पोजीशन, और ये वाली पोजीशन हो जाएगी x is equal to ten. ये राइट डायरेक्शन को हम पॉजिटिव मान रहे हैं, राइट डायरेक्शन is positive. चलो आओ करके देखते हैं। तो यहाँ पे इसके कारण, इस, अ, कोऑर्डिनेट सिस्टम के कारण ये एक्स वन यानी कि पहली ऑब्जेक्ट की लोकेशन ये तो हो जाने वाली है ज़ीरो ही, तो यानी कि मैं लिख दूंगा ज़ीरो सेंटीमीटर्स। अब दूसरा बॉडी, इसकी मास एम टू ये हो गई six kgs plus six kgs into इसकी पोजीशन। अब क्योंकि मेरा कोऑर्डिनेट सिस्टम ये है तो इसके अनुसार इस बॉडी की पोजीशन हो जाने वाली है कुछ दस सेंटीमीटर राइट, यानी कि plus ten centimetre, plus ten centimetre. अब यही दो ऑब्जेक्ट्स हैं तो यानी कि यह फॉर्मूला यहीं पे खत्म हो गया। अब आओ आते हैं डिनोमिनेटर पे। तो डिनोमिनेटर डिवाइड बाय इन सारी बॉडी के मासेस का सम, तो ये हो जाने वाला है टू केजीज प्लस सिक्स केजीज, टू के जी प्लस सिक्स के जी।
अब आप इसे सॉल्व करते हैं तो ये चीज़ हो जाएगी, ये टू इंटू ज़ीरो, ये तो खैर हो गया zero, plus six into ten, यानी कि ये हो जाने वाला है सिक्सटी, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी बचेगा, और यूनिट्स ये हो जाएंगे kilogram into centimetres, kilogram centimetre divided by denominator में आ रहा है छः प्लस दो यानी कि आठ, आठ और यूनिट से के जी, यानी कि के जी से के जी कट गया, और सिक्सटी बाई एट ये अगर तुम सॉल्व करो तो ये आएगा seven point five plus seven point five और यूनिट से सेंटीमीटर, यानी कि center of mass की पोजीशन ये हो गई प्लस सेवन पॉइंट फाइव और प्लस, ये याद करो ये हमने माना था कि ओरिजिन से राइट डायरेक्शन होगी प्लस, यानी कि इस डायरेक्शन में ओरिजिन से सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की दूरी पे, यानी कि कहीं यहाँ पे, ये यहाँ होने वाली है हमारी center of mass की पोजीशन सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर दूरी पे इस लोकेशन से। अब देखो ये तो हमें आंसर तब आया जब हमने इस पोजीशन को मान ली अपनी ओरिजिन। अगर मैं किसी और पोजीशन को ओरिजिन मानता तो क्या मेरा आंसर अलग नहीं आता? तो देखो ऐसा नहीं होने वाला है, हर एक पोजीशन से सेम ही आंसर आने वाला है। आओ इसे करके देख लेते हैं। मानते हैं इस बार कि ये वाली जो पोजीशन है ना, ये हमारी ओरिजिन है, ये हो गई x is equal to zero, ये इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ, ये इस बार हो गई हमारी x is equal to zero और राइट डायरेक्शन ये अभी भी पॉजिटिव डायरेक्शन है। तो आप फिर से लिखते हैं ये formula, position of centre of mass x C M, तो ये हो जाने वाली है पहली बॉडी की मास जो कि है यहाँ पे टू के जीज, इसे अभी भी हम पहली बॉडी मान रहे हैं, टू के जी इंटू एस की पोजीशन। अब देखो ये हो गया हमारा ओरिजिन और ये बॉडी लाई कर रही है ओरिजिन के लेफ्ट हैंड साइड में। हमारा कन्वेंशन है कि राइट हैंड साइड पॉजिटिव है, यानी कि इसकी पोजीशन हो जाने वाली है minus ten centimetre, minus ten centimetre plus दूसरे बॉडी का मास, सेकंड बॉडी का मास इंटू सेकंड बॉडी की पोजीशन। सेकंड बॉडी की मास हो गई सिक्स के जीज और इसकी पोजीशन, अब ये तो ओरिजिन पे ही रखा हुआ है, ये हमारा नया ओरिजिन है ना, तो क्योंकि ये ओरिजिन पे ही रखा हुआ है तो उसकी पोजीशन हो जाने वाली है जीरो, यानी कि M two is six K Gs into position, ये हो गई जीरो सेंटीमीटर। अब इसे मैं डिवाइड कर देने वाला हूँ टोटल मास से, सिस्टम के टोटल मास से, तो ये हो गया टू के जीज प्लस सिक्स के जीज। अब आओ इसे सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाने वाला है टू इंटू माइनस टेन, ये हो गया माइनस ट्वेंटी के जी सेंटीमीटर, ये हो गई units plus six into zero, ये तो खैर जीरो ही हो जाने वाला है तो इसे हटा दो, डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में सिक्स प्लस टू यानी कि एट, एट के जीज, तो यहाँ के जी से के जी कैंसिल और हमारे पास आया माइनस ट्वेंटी बाई एट। अब अगर इसे तुम सॉल्व करो तो तुम्हारे पास आंसर आने वाला है minus two point five सेंटीमीटर। तो देखो हमारा आंसर तो अलग आ रहा है, यहाँ पे प्लस सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और यहाँ पे माइनस टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। मैंने तो कहा था कि आंसर सही आएगा यार, लेकिन देखो ये कोऑर्डिनेट सिस्टम भी तो अलग हो गया है ना। माइनस टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इसका मतलब ये हुआ कि center of mass ओरिजिन से लेफ्ट हैंड साइड में लाई करती है, और कितनी दूरी पे? तो 2.5 सेंटीमीटर की दूरी पे। अब अगर 2.5 सेंटीमीटर तुम पीछे जाओ तो तुम एग्जैक्टली इसी लोकेशन पे आ जाओगे, 2.5 सेंटीमीटर पीछे। ये देखो 7.5 प्लस 2.5, इसका सम हो जाने वाला है 10, तो इसलिए 2.5 पीछे भी एग्जैक्टली इसी लोकेशन पे आता है। तो center of mass की लोकेशन असल में चेंज नहीं हुई, अलग-अलग कोऑर्डिनेट सिस्टम के अनुसार अलग-अलग नंबर्स भले ही आ रहे हैं, लेकिन center of mass तुम्हारा अभी भी यहीं पे है। तो आप एक बार रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा कि एक सिस्टम ऑफ बॉडीज की center of mass की पोजीशन बताने के लिए तुम इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हो। ये बताता है कि center of mass निकालने के लिए तुम सारे बॉडीज की मास को मल्टीप्लाई कर दो उनके पोजीशन से, और फिर इन सारी चीजों को तुम सम कर दो, फिर इस सम को तुम डिवाइड कर दो इन सारी बॉडीज के मास के सम से, तो तुम्हारे पास आ जाएगा center of mass की पोजीशन। अब देखो ये इंडिविजुअल पोजीशन मेजर करने के लिए तुम्हारे पास ओरिजिन का होना बहुत ही जरूरी है, तो तुम ओरिजिन को कहीं भी मान सकते हो एज लॉन्ग एज तुम सारे मासेस की पोजीशन इसी ओरिजिन से मेजर कर रहे हो, ठीक है ना। अब इसके बाद जो तुम्हारे पास नंबर आएगा ना, ये बेसिकली डिस्टेंस होगा तुम्हारी ओरिजिन और center of mass के बीच की।